नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत, वंदन, अभिनंदन है आप सभी का Online Special YouTube channel पे। दोस्तों हम लोग Physics के सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, Physics पढ़ रहे हैं। इसमें हम लोग आज जो टॉपिक देखेंगे वो कवर करेंगे गति को, Motion इंग्लिश में जिसे कहते हैं। तो बने रहिए आप हमारे साथ। साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा कि एक वीडियो और अपलोड हम लोग कर चुके हैं, अभी तक आपने उसको नहीं देखा तो लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगी, उसको देखना बिल्कुल भी ना भूलें। और साथ के साथ एक और चीज़ दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, Online Special को, और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले आपके पास हो। तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय गवाए गति को या Motion के टॉपिक को। तो हम लोग जो है विशेष तथ्य देखने वाले हैं। यहाँ पर हम लोग ऐसे तथ्य दोस्तों आपके लिए लेके आए हैं ईजी और कॉम्पैक्ट वे में, जो आपके Time को जो है Time के यूज़ को मैक्सिमाइज कर देगा। कम समय में हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने की आपको कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक गति, Motion. यदि कोई पिंड किसी बिंदु के सापेक्ष समय के साथ स्थान परिवर्तन करता है तो पिंड गति की अवस्था में माना जाता है। क्या क्या मतलब पिंड को दोस्तों हम लोग जो है बॉडी कहते हैं, बॉडी, और समय स्थान परिवर्तन हो रहा है। अगर एक बॉडी एक स्थान जो Time के साथ चेंज हो रहा है, जिसका जो है स्थान चेंज हो रहा है, जिसका स्थान परिवर्तन हो रहा है Time के साथ, तो वो किस में कहलाएगा, Motion में या गति में कहलाएगा। किसी पिंड की गति को एक विमी वन डायमेंशनल, द्विविमी टू डायमेंशनल, त्रिविमी थ्री डायमेंशनल में विभाजित किया जा सकता है। तो हम लोग one dimensional, two dimensional, three dimensional में जो है गति को देख सकते हैं या जो है कि विभाजित कर सकते हैं। आगे देखेंगे हम लोग गति के समीकरण की बात करेंगे दोस्तों। तो हम लोग जो यहाँ पर कॉम्पैक्ट वे में जो है इसको कवर कर रहे हैं। फालतू की चीज़ें हम लोग जो आपका Time को ख़राब करे वो चीज़ हम लोग नहीं देखेंगे। एग्जाम पॉइंट Of व्यू से जो इंपॉर्टेंट है हम उसको साथ ही साथ कवर करते चले जाएंगे। तो दोस्तों हम लोग इक्वेशन की बात करेंगे, समीकरण की बात करेंगे तो तीन होती है, सभी को पता है। पहली समीकरण है v equals to u plus a t, दूसरी इक्वेशन है s equals to u t plus half a t square, और तीसरी equation v square plus u square plus 2as, v square equals to u square plus 2as। तो यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा दोस्तों आपको कि यहाँ पर जो v क्या होगा तो वो अंतिम वेग, फाइनल Velocity, u जो है इनिशियल Velocity, और a होगा त्वरण Acceleration, s चली गई दूरी, और t जो है समय के बराबर, या t को जो है समय कहा जाए, कुल समय को कहा जाता है t। तो ये तीनों इक्वेशन आपको ध्यान रखनी, एग्जाम पॉइंट Of व्यू से पूछ लिए जाते हैं डायरेक्ट डायरेक्ट, तो आप लर्न कीजिए इसको। आगे देखते हैं हम लोग Newton के बारे में बात करेंगे, हम इसके जो सिद्धांत के बारे में हम लोग देखेंगे। और उससे पहले एक चीज़ मैं आपको इंपॉर्टेंट बताना चाहूँगा कि जो Newton ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ लिखा था उसका नाम था मैथमेटिया प्रिंसिपिया।
जो है इंग्लिश में भी लिखा हुआ है दोस्तों आपके लिए, मैथमेटिका प्रिंसिपिया के जो उन्होंने एक बुक लिखी थी उसमें जो है भाग एक में जो उन्होंने तीनों नियम को दिया था, बताया गया था। तो हम लोग जो है देखते हैं, प्रथम नियम की बात करेंगे, first law, Newton first law की बात करेंगे। तो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैं ट्रांसलेट करता चला जाऊंगा। तो प्रथम जो है उसको जड़ का नियम भी कहा जाता है, लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट जो जड़त्व नाम दिया था वो किसने दिया था, Galileo ने दिया था। इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। अगर वस्तु पर कोई बाह्य बल न लगे तो वह विराम अवस्था या एक समान गति की अवस्था में बनी रहती है। Galileo ने इस गुण को जड़त्व कहा था। अब इसका जो स्टेटमेंट है, बेसिकली फर्स्ट Law का स्टेटमेंट है, उसको भी देख लेते हैं। इसको Law Of Inertia कहा जाता है। इस नियम के अनुसार कोई भी पिंड अपनी आरंभिक स्थिति में स्थिर अवस्था या गति अवस्था में बाह्य बल के बिना परिवर्तन नहीं कर सकता। इंग्लिश में आपको समझाना चाहूँगा, जो इंग्लिश में जो स्टेटमेंट है वो है every object will remain in same position या रेस्ट और in uniform motion until and unless an external force applied on it. तो ये जो है इसका Newton का फर्स्ट Law है, ध्यान रखिए इसको क्या बोलते हैं, Law Of Inertia भी कहते हैं। नेक्स्ट Momentum पे होगा, इसका नियम आप सभी को पता होगा। द्वितीय नियम की बात करेंगे तो संवेग परिवर्तन का नियम इसे कहते हैं। इस नियम के द्वारा बल का समीकरण तथा बल का मात्रक प्राप्त होता है। इस की सहायता से, इस नियम की सहायता से जो है बल का मात्रक प्राप्त होता है। तो इस नियम के अनुसार किसी पिंड के संवेग परिवर्तन की दर उस पर आरोपित बल के अनुक्रमानुपाती होता है तथा उसी दिशा में होता है जिसमें बल आरोपित किया जाएगा। यदि किसी पिंड का द्रव्यमान m तथा उसका आरंभिक वेग u है और समय t, तो उसका वेग जो होगा v हो जाता है। तो पिंड द्वारा आरोपित बल, यहाँ बेसिकली Force यहाँ पर बताया गया है, तो इसमें जो होगा Force कितना लगेगा, संवेग परिवर्तन बटे समय। तो समय के अनुसार कितना परिवर्तन आया वो चीज़ यहाँ हम देख रहे हैं। mv जो है v final है और u क्या है, इनिशियल है, तो mv minus mu upon t, और इसको जो है अलग से और कैटेगराइज कर लिया इन्होंने, m जो है उसको कॉमन बाहर निकाल लिया, तो m equal m v minus u upon t। और इसी के हिसाब से जो ये वाली जो वैल्यू होगी वो किसके बराबर होगी, ये वाली वैल्यू जो होगी बराबर ए के Acceleration बताया अपने को, final minus initial upon time, तो ये किसके बराबर होता है, Acceleration के बराबर होता है। तो इससे जो इक्वेशन अपनी बन जाएगी F equals to ma। तो ये जो है फॉर्मूला ड्राइव इससे सेकेंड Law से होता है। आगे बात करेंगे हम तीसरे नियम की, तो इसका स्टेटमेंट मैं बताना चाहूंगा सेकंड Law का है, force to be equal to the change in momentum with change in time. तो ये जो है स्टेटमेंट था इंग्लिश में Newton के सेकंड Law का। अब हम लोग जो है चल रहे हैं तृतीय नियम पर, क्रिया प्रतिक्रिया नियम, ये सभी को पता है। इसका जो स्टेटमेंट है every action there is equal and opposite reaction, इसकी बात करेंगे हम लोग। तो इस नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। एग्जाम्पल की बात करेंगे दोस्तों तो हम लोग जो है तीसरे नियम के एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसके बाद में जो है आपको पहले और दूसरों के भी एक दो एग्जाम्पल बता दूंगा जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो बात करते हैं तीसरे नियम के इसके एग्जाम्पल की कि गोली के छूटने के बाद बंदूक के द्वारा पीछे की ओर धक्का लगना। सभी को पता है कि गोली जब ट्रिगर प्रेस होता है तो उससे जो है अपने शोल्डर पर जहां पर बंदूक रखी जाती है उस पर पीछे धक्का लगता है। तैराक द्वारा जल को पीछे धकेलने पर उसका आगे की ओर बढ़ना, रॉकेट में ईंधन के जलने पर धुएं के नीचे की ओर निकलने पर रॉकेट का ऊपर जाना इत्यादि क्रिया प्रतिक्रिया बल का कारण होती है। साथ ही साथ आपको अगर मैं जो फर्स्ट Law की बात करूंगा तो फर्स्ट Law पे जो है, फर्स्ट Law के जो एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहूँगा, Newton के फर्स्ट Law के एग्जाम्पल। तो इसमें जो है गतिशील बस के आकस्मिक ब्रेक लगाने पर यात्रियों का आगे की ओर झुक जाना, तो ये ध्यान रखें, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट जो ब्रेक अप्लाई किया जाता है, जब ब्रेक अप्लाई किया जाता है रनिंग बस में हुआ, ट्रेन में हुआ, कुछ भी ले सकते हैं आपको व्हीकल में, तो जो है वो बेंड टुवर्ड हो जाते हैं, आगे की तरफ मुड़ जाते हैं जितने भी पैसेंजर्स रहते हैं, तो वो एक इसका एग्जाम्पल हो गया। अगला जो है हमारे पास डंडे से पीटने पर धूल लगी चटाई से धूल बाहर निकलना, ये भी जो है फर्स्ट Law का है एग्जाम्पल है। साथ ही साथ निर्वात तथा गुरुत्व शून्य क्षेत्र में पिंड को गति देकर छोड़ने पर उसका अनवरत गतिशील रहना, तो वो एक ही पोजीशन में रहता है, वो भी एक जो है दोस्तों इसका फर्स्ट Law का एग्जाम्पल है। खिड़की के शीशे में बंदूक की गोली मारने पर उसमें एक गोले छिद्र हो जाना, ये भी जो है किसका है, ये फर्स्ट Law का एग्जाम्पल है। तो ये एग्जाम्पल जो है दोस्तों आपको ध्यान रखना है। सेकंड Law की बात करेंगे हम लोग, सेकंड Law के जो एग्जाम्पल की बात करेंगे यहाँ पर, तो सेकंड Law के एग्जाम्पल जो होंगे वो है जूडो के खिलाड़ियों के द्वारा संवेग परिवर्तन में कम समय लेकर बर्फ की सिल्ली को आसानी से तोड़ देना। तो आप लोगों ने देखा होगा जो जूडो के खिलाड़ी होते हैं वो इजीली जो है बर्फ हुआ या कुछ भी हार्ड सब्सटेंस हुआ उसको जो है आसानी से क्या कर देते हैं, तोड़ देते हैं। इसी प्रकार अगर हम लोग बात करें क्रिकेट के फील्डर गेंद को रोकने के लिए गेंद से स्पर्श होने पर अपने हाथ को पीछे की ओर खींचते हैं, ये भी सभी को पता है। ये भी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है एग्जाम्पल है Newton के Law के। तो ये सारे आपको एग्जाम्पल ध्यान रखने हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हम लोग द्विमीय गति की बात करेंगे। इस गति को वक्र रेखा कर्व लाइन तथा समतल गति प्लेन Motion के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो कंफ्यूजन क्रिएट होता है उसको आप यहीं पे क्लियर करें। दो द्विमीय गति को जो है एक सबसे पहले कर्व लाइन भी कहते हैं तथा plane motion, curve line and plane motion, ध्यान रखिए इसको। इस गति में पिंड का वेग एक त्वरण भिन्न भिन्न दिशाओं में कार्य करता है। तो यहाँ पर जो वेग है और त्वरण Acceleration भिन्न भिन्न दिशाओं में कार्य करता है। प्रक्षेप गति प्रोजेक्टाइल Motion एक एवं एक समान वृत्तीय गति यूनिफॉर्म सर्कुलर Motion द्विमीय गति के उदाहरण है। तो यहाँ पर ये जो द्विमीय गति के हम लोगों ने उदाहरण भी देख लिए हैं। आगे बात करेंगे प्रोजेक्टाइल Motion की। तो इस गति में पिंड को ऊर्ध्वाधर वर्टिकल दिशा से भिन्न किसी अन्य दिशा में पृथ्वी की सतह से ऊपर फेंका गया जाता है। फेंके गए पिंड को प्रक्षेप कहते हैं। इस गति के पिंड का पथ परवलयाकार पैराबोलिक होता है। पिंड के पथ के पूर्ण परवलयाकार होने के लिए वायु का प्रतिरोध शून्य तथा गुरुत्वीय त्वरण Acceleration ड्यू टू ग्रेविटी का मान अचल या कांस्टेंट रहना चाहिए। तो यहाँ पर बेसिकली प्रोजेक्टाइल Motion की बात हो रही है, तो उसका जो है पाथ कैसा होगा, पैराबोला होगा, Acceleration ड्यू टू ग्रेविटी जो है वो कैसा होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। तो ये दोनों कंडीशन आपको ध्यान रखनी है। कोई प्रक्षेप जितने समय तक वायु में रहता है उसका उड्डयन काल या Time Of flight कहा जाता है। और Time Of flight से जो है क्वेश्चन न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, तो इसका जो है फॉर्मूले को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जो है टी से इसको डिनोट किया जाता है, कैपिटल टी से, और इसका फॉर्मूला होगा 2v sin theta upon g होता है। आगे बात करेंगे दो, ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी ध्यान से पढ़ें। दो असमान द्रव्यमान की पिंडों को समान वेग एवं समान कोण से प्रक्षेपित करने पर वे दोनों एक साथ ही पृथ्वी पर पहुंचेंगे। तो उनके द्रव्यमान बेसिकली Mass पर डिपेंड नहीं करता है, ऑब्जेक्ट जो है अलग अलग Mass के हुए पर उनका जो वेग है Velocity सेम है और समान कोण से फेंका है तो दोनों एक साथ पृथ्वी पर नीचे आएंगे, क्योंकि उड्डयन काल का मान द्रव्यमान पर निरपेक्ष नहीं होता है। हम लोगों ने फॉर्मूले में देख लिया इसके पहले। यदि एच प्रक्षेप के द्वारा प्राप्त ऊंचाई h है तो h की वैल्यू क्या होगी, ये भी दोस्तों फॉर्मूला लर्न करने वाला है। ये होगा v square sine square theta upon 2g के बराबर होता है। H के महत्तम मान के लिए साइन थीटा का महत्तम मान होना चाहिए, हमें पता है साइन थीटा 90 पर जो है मैक्सिमम होता है। तो ऊंची कूद हाई जंप के खिलाड़ी इस कारण अधिकतम ऊंचाई प्राप्त करने के लिए अपने को ऊर्ध्वाधर दिशा में उछालते हैं, वर्टिकल में जो है वो जंप लेते हैं। आगे बात करेंगे किसी प्रक्षेप के द्वारा कुल तय क्षितिज दूरी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को प्रक्षेप का परास या रेंज कहते हैं। बेसिकली रेंज के फॉर्मूले की बात हो रही है तो रेंज का फॉर्मूला होगा v square sine 2 theta. दोस्तों ध्यान रखें यहाँ कंफ्यूजन होगा आपको, वहाँ साइन स्क्वायर था, यहाँ sine 2 theta upon g है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इनको लिख लीजिए आप, लर्न कर लीजिए अच्छे से। आगे बात करेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर Motion की बात करते हैं दोस्तों। तो एक समान वृत्तीय गति को इंग्लिश में यूनिफॉर्म सर्कुलर Motion कहते हैं। किसी वृत्तीय पथ पर एक समान गति करते हुए पिंड की चाल नियत रहती जबकि उसका वेग प्रत्येक बिंदु पर परिवर्तित होता है। तो इसको इजी वे में आपको समझाना चाहूँगा कि एक वृत्तीय पथ सर्कुलर Motion हुआ दोस्तों, यहाँ पर जो एक पर्टिकुलर जो है गति या Speed से पिंड चल रहा है, पर्टिकुलर एक जो स्पेसिफाई है उसी से चल रहा है, लेकिन उस इसका जो है अलग अलग पॉइंट पे जो है अलग अलग वेग होगा। तो वेग क्या होगा इसका, प्रत्येक बिंदु पर परिवर्तित होता है। वृत्तिपथ, यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखें आप, वृत्ति सर्कुलर Motion की बात हो रही है। वृत्तिपथ पर गति करते हुए पिंड के वेग की दिशा किसी बिंदु पर खींचे गए स्पर्श रेखा टेंजेंट एंगल की दिशा में होता है। वृत्त पर गति करते हुए पिंड पर दो बल कार्य करते हैं, एक बल वृत्त के केंद्र की ओर लगता है जिसे अभिकेंद्रक बल या Centripetal Force कहते हैं, जबकि दूसरा बल केंद्र के बाहर लगता है जिसे अपकेंद्र बल या सेंट्रीफ्यूगल Force कहते हैं। तो इनको भी हम लोग जो है डिस्क्राइब देखेंगे दोस्तों, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, आपको फॉर्मूले भी और अच्छे अच्छे कंटेंट मिलने वाला है। अभिकेंद्रिक बल की बात करेंगे, सेंट्रीपिटल Force की। पिंड की वृत्तीय गति को बनाए रखने के लिए वृत्त के केंद्र की ओर एक बल आवश्यक होता है जिसे अभिकेंद्रिक बल कहते हैं। और वीडियो के अंत तक मैं आपको जो है इसको ईजी वे में और शॉर्ट वे में कैसे लर्न करते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो आगे देखेंगे, यदि पिंड संतुलन की स्थिति में होता है तो अभिकेंद्रिक बल का मान अपकेंद्र बल के मान के बराबर होता है। तो F equals to m v square upon R, जहाँ m क्या होगा, पिंड का द्रव्यमान, Mass of an object, v जो है पिंड का वेग, Velocity Of एन ऑब्जेक्ट, और आर क्या है, पथ की त्रिज्या या रेडियस। ध्यान रखिए इसको दोस्तों, लर्न करें आप, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। सेंट्रीपिटल, अब सेंट्रीफ्यूगल की बात करेंगे दोस्तों, तो सेंट्रीफ्यूगल Force यह एक छद्म बल या सूडो Force होता है, ध्यान रखिए इसको क्या सूडो Force भी कहते हैं। अजड़त्वीय फ्रेम, नॉन इनर्शियल फ्रेम में Newton के नियम को लागू करने के लिए इस बल की कल्पना की गई है तथा यह बल पर्यवेक्षक ऑब्जर्वर की स्थिति पर निर्भर करता है। इस बल की दिशा अभिकेंद्रिक बल के विपरीत होती है। मथानी, दूध से मक्खन अलग करने वाली मशीन तथा वॉशिंग मशीन का अपकेंद्रिक शोषक जो है सेंट्रीफ्यूगल ड्रायर अपकेंद्रिक बल के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो दोस्तों सेंट्रीफ्यूगल और सेंट्रीपिटल को जो है इजी वे में आप कैसे लर्न कर सकते हैं, या एक स्टेटमेंट जिससे आप दोनों को लर्न कर सकते हैं, कंफ्यूजन जिसमें ना होगा आपको, वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा दोस्तों। तो एक जो आपका वो लगेगा, एक जो सेंट्रीफ्यूगल की बात करेंगे हम लोग, सबसे पहले सेंट्रीफ्यूगल की बात करेंगे। सेंट्रीफ्यूगल की बात करेंगे तो सेंट्रीफ्यूगल जो Force है वो बाहर की तरफ लगता है, ये बाहर की तरफ लगेगा, ध्यान रखिए आप लोग। सेंट्रीफ्यूगल जो, अब इसकी जो है एग्जांपल अगर हम लोग बात करेंगे तो हेयर ड्रायर हो गया, क्रीम सेपरेशन हो गया, जो अभी हम लोगों ने एग्जांपल देखे, ध्यान रखें आप लोग। और एक और जो ये दोस्तों सेंट्रीफ्यूगल की बात हो रही थी, सेंट्रीपिटल की बात करेंगे, सेंट्रीपिटल की बात करेंगे दोस्तों, तो सेंट्रीपिटल में जो होता है वो क्या होता है, अंदर की तरफ लगता है। कहने का मतलब इसके जो इजी वे में हम लोग जो देखेंगे तो सेंटर में Force लगना, मतलब अगर हम लोग एक थ्रेड है, एक थ्रेड से अगर हम लोग बॉल बांध देते हैं और उसको जो क्या करते हैं घुमाते हैं, रोटेट करते हैं, तो वो जब रोटेट होती है तो उस केस में जो है Force जो लगता है वो कहाँ लगता है, Force जो लगता है वो अंदर की तरफ लगता है, ध्यान रखें आप लोग। तो ये जो होगा सेंट्रीपिटल Force होगा और वो जो हम लोगों ने देखा था वो Centrifugal Force होगा। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। चैनल पर नए व्यूअर हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है Online Special को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले आपके पास हो। जब भी वीडियो अपलोड होगा सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।